कि कैसे कैलकुलेट करेंगे one point zero zero seven five की पावर एक सौ अस्सी। कई बार आप लोग पूछते हो सर कि इतनी ज़्यादा पावर हो गई कैसे सॉल्व करूँ, तो देखिए सबसे पहले तो 180 को ब्रेक कर लीजिए अपने हिसाब से, जो आपको कंफर्टेबल लगे, जो आपको कंफर्टेबल लगे। मैं ये नहीं कहता कि मेरा ही फार्मूला आप फॉलो करिए। 180 को मैंने देखा कि अठारह दाम में 180 होता है और 18 को फर्दर नौ पचे पैंतालीस और पैंतालीस चौके एक सौ अस्सी होता है, ठीक है। इस तरह के तोड़ लिया है। अगर आप चाहो तो अट्ठारह गुणे दस है, आप इसको कर सकते हैं नौ गुणे दो और पाँच गुणे दो, ऐसे भी किया जा सकता है, जैसा आपका मन करे वो आप इस हिसाब से कर सकते हो। बस कॉन्सेप्ट कैसे चलता है वो समझिए। अब मैंने क्या किया, इसको nine into five into four में बदल दिया। इसका मतलब ये हुआ कि हम एक सौ अस्सी को nine into five into four लिखेंगे। तो सबसे पहले one point zero zero seven five की पावर नाइन निकालेंगे, जो आएगा उसकी पावर फाइव निकालेंगे और जो आएगा उसकी पावर फोर निकालेंगे। और इस तरीके से नौ, पाँच और चार ये तीनों पावर हम निकाल चुके होंगे। ओके, ठीक है। तो अब हमारा टास्क पहला का क्या है, one point zero zero seven five into one point zero zero seven five, ये टू टाइम्स हो गया, हमें नौ बार निकालना है, three four five six seven eight nine, ठीक है। तो ये हो गया एक दशमलव जीरो छः है ना, नौ छः या नौ पाँच है ना, ये देखिए एक दशमलव, इसी की पावर नाइन लिखी हुई है, एक दशमलव जीरो छः नाइन फाइव, और उसी को जो है ये यहाँ से ले लोगे तो नाइन सिक्स हो जाएगा। तो ये लिखा हुआ है फ्रेंड्स, ओके। तो इसकी पावर जब हमने नाइन कैलकुलेट की तो आया इतना। अब हमें जो निकला है उसकी पावर फाइव निकालनी है, हमें क्या निकालना है, जो भी इसमें से पावर नाइन निकल करके आता है उसकी पावर फाइव निकालनी है। तो हम इसकी पावर फाइव निकालेंगे, इसकी वन जो ये निकला हुआ है हमारा, एक मिनट, ठीक है। अब one point zero six nine five six into ये मेरे मेरे ख्याल से पाँच डेसिमल, कोई बात नहीं, one point zero six nine five six, ये दो बार हुआ, हमें पाँच बार निकालना है, तीन चार पाँच, ठीक है। तो ये हो जाएगा एक दशमलव इतना, एक दशमलव, ठीक है, नौ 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 ले लिया है, एक दशमलव तीन नौ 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 हो गया। उसके बाद में जो आया इसकी पावर फाइव का, अब उसकी पावर फोर निकालनी, क्योंकि नौ निकाल चुके, जो आया उसकी फाइव निकाली, अब जो आएगा उसकी पावर फोर निकालते हैं, one point three nine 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 into one point three nine nine nine, ठीक है। ये हो गया हमारा, दो बार हो गया तीन चार, ठीक है। तो ये हो गया तीन दशमलव आठ चार जीरो पाँच, यही हमने यहाँ पर लिखा हुआ है, ओके। तो अगर किसी की पावर एक सौ अस्सी है या दो सौ चालीस है, तीन सौ साठ है, तो कैसे कैलकुलेट करते हैं, उसी का पूरा ये प्रोसेस है, ओके। तो ये भी।